Hello and welcome to Unacademy. क्या हालचाल है आप सभी के, जल्दी से बताइए। एम आई ऑडिबल? सुन पा रहे हो मुझे? जल्दी से जवाब दीजिए। ठीक है, शुरुआत करें आज के session की। Okay, well done. तो आप जानते हैं आज अनअकैडमी इंडिया में UPSC CSE की तैयारी का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। अगर आप अनअकैडमी को सब्सक्राइब करते हो तो मेरे साथ साथ आपको इंडिया के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा। भूगोल लक्ष्य 2023 ये हमारी सीरीज चल रही है और cosmology, आज cosmology कर रहे हैं। उम्मीद कर रहा हूं आपको काफी सारी चीजें क्लियर हो रही है। दो चीजें हमेशा की तरह ही बोलूंगा, नोट्स बनाते रहना और सेकंड है रेगुलर रिवीजन करते रहना। और प्रैक्टिस सेशंस तो मैं बहुत जल्दी लेके आने वाला हूं, मेरे साथ फिर रेगुलर हम प्रैक्टिस सेशंस लगाएंगे। ठीक है, तो मेरा नाम है Naveen Tanwar. Okay, eight year teaching experience है, सिक्स नाइन मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का एडिटर रहा हूं, ज्योग्राफी से मास्टर्स, यूजीसी नेट जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूं, online teaching experience more than three thousand hours है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है अनअकैडमी अंडरस्कोर Naveen Tanwar. इसी चैनल पे आपको मेरी सभी क्लासेस के पीडीएफ, आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशंस, और अगर सब्सक्रिप्शन ले रहे हो और उससे पहले कोई भी डाउट है आपका, मुझसे कांटेक्ट करना है तो आप इधर मैसेज कर सकते हैं। सेम आप अनअकैडमी ऐप पर कम्युनिटी फीचर्स पे आप मुझे रेगुलर अपडेट्स के लिए फॉलो कर सकते हैं। 24 नवंबर से अनअकैडमी बड़े शानदार बैच लॉन्च कर रहा है 2024 के लिए। तो नवंबर 24 से UPSC CSE 2024 को टारगेट करके दो बैच लॉन्च हो रहे हैं। एक आरंभ बैच है बाइलिंगुअल और है एक एक्सपीडिशन बैच। तो ये दो बैच लॉन्च हो रहे हैं, तो आप इन्हें ज्वाइन कर सकते हैं। पूरा सिलेबस कवरेज होगा, आप टॉपिक वाइज प्रैक्टिस सेशंस होंगे इधर, उसके साथ ही साथ 20 किताबें मिलेगी, लेकिन ये ऑफर लिमिटेड टाइम के लिए है। तो आरंभ बैच और दूसरा है एक्सपीडिशन बैच, दोनों की डेट याद रखना बेटा, 24 नवंबर से ये शुरू होंगे। अब अनअकैडमी आपके सामने क्योंकि 2024 को टारगेट कर रहे हैं तो एक शानदार ऑफर लेके आया है। अभी तक अनअकैडमी का याद रखना 24 नवंबर से बैच शुरू हो रहा है और अभी तक अनअकैडमी का जो 18 महीने का प्लस जीएस वाला सब्सक्रिप्शन था 67,000 था, अभी 49,000, यानी कि आपको टोटल सेविंग हो गई 18,825 रुपए की।
सेम आपका 18 मंथ का जो आइकॉनिक जीएस था 94,926, अभी 55,000 है, यानी कि 39,000 की छूट। प्लस, प्लस आप चाहे ये लो, ये लो, कोई भी लो, उसमें जैसे ही आप मेरा रेफरल कोड लगाओगे तो 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट और मिलेगा NAVEEN1 रेफरल कोड से। यानी कि लगभग ये देखो 39, ये 40,000 में आप इसमें 10% का डिस्काउंट और जोड़ लो, 45,000 रुपए का डिस्काउंट है अनअकैडमी के 18 मंथ के आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन पे। तो फिर देर किस बात की है ना, फटाफट इसका बेनिफिट लीजिए। रेफरल कोड याद रखना, NAVEEN1 रेफरल कोड है। उसके साथ ही जो बच्चा एक बार के में फीस पे नहीं कर सकता लेकिन हर महीने चुका सकता है, उसके लिए ईएमआई का ऑप्शन भी अनअकैडमी प्रोवाइड कराती है, तो आप ईएमआई लोन के जरिए सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ठीक है, ओके, वेल डन। तो शुरुआत करते हैं cosmology. तो दो चार चीजें पूछ लूं मैं आपसे, मैं आपसे दो चार चीजें पूछ लेता हूं। अगर मैं आपसे पूछता हूं, do you know about dark energy? Dark energy के बारे में जानते हो? डार्क एनर्जी जानते हो क्या होती है डार्क एनर्जी? जल्दी से बताइए क्या है डार्क एनर्जी? नाम सुना है आपने ये? <clears throat> ये डार्क एनर्जी का नाम सुना है? जल्दी से बताइए, सुना है। अगर मैं आपसे कहूं चलो डार्क एनर्जी तो सुना है आपने, क्या आप डार्क मैटर नाम की कोई चीज जानते हो कि डार्क मैटर क्या होता है? डार्क मैटर, ओके। जिसको भी सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड बात करनी है, मेरा टेलीग्राम चैनल है अनअकैडमी अंडरस्कोर Naveen Tanwar, वहां आप मुझे मैसेज कर सकते हो। डार्क एनर्जी, डार्क मैटर पता है आपको। चलो अगर मैं आपसे कहूं सिंगुलैरिटी नाम की कोई चीज सुनी है क्या आपने? सिंगुलैरिटी, व्हाट इज सिंगुलैरिटी? जानते हो सिंगुलैरिटी को? सिंगुलैरिटी को जानते हो? ओके, चलो सिंगुलैरिटी तो यार पता होगा आपको, लेकिन आप मुझे ये बताओ क्या ग्रेविटेशनल लेंसिंग जानते हो? ग्रेविटेशनल लेंसिंग, ग्रेविटेशनल लेंसिंग जानते हो? ये क्या, ये क्या है ग्रेविटेशनल लेंसिंग? ठीक है, पता है, चलो ये पता होगा, लेकिन एक बात आपको नहीं पता होगा, आई, आई होप, चलो देखते हैं, क्या आपको गॉड पार्टिकल पता है? गॉड पार्टिकल, ये गॉड पार्टिकल क्या होता है?
गॉड पार्टिकल क्या होता है? गॉड पार्टिकल हिग्स बोसान बता रहे हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। क्या आपको big bang पता है? What is this big bang? Big bang theory आप जानते हो ये क्या है? Big bang theory 12 पार्टिकल्स, 11 को आइडेंटिफाई कर लिया था। लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर, यस, सर्न का प्रोजेक्ट आपको याद है, बहुत ही बढ़िया। Big bang theory पता है, ठीक है। स्टैंडर्ड मॉडल पता है आपको? Standard model, what is this standard model? Standard model, standard model, ठीक है, बहुत अच्छा, चलो ये भी पता है। तो अब, अब आप मुझे बताओ, क्या आपको इवेंट होराइजन पता है? What is this event horizon? Event horizon, ठीक है, ओके। black holes को जानते हो? What is black hole? Black hole के बारे में जानते हो आप? ठीक। ये देखो पुरानी क्लासेस, पहली जो दो क्लासेस लिए, अब आपको समझ में आ रहा है बेटा, आप स्पेस के बारे में कितनी सारी चीजें मेरे साथ जान चुके हो। इससे आपको स्ट्रेंथ फील होगा कि हाँ यार, हम अभी बहुत सारी चीजें नहीं जानते थे, लेकिन दो ही क्लासेस में हमें स्पेस के बारे में काफी अच्छी जानकारी हो गई। अच्छा, आप मुझे बताइए, जो ग्रेविटेशनल वेव्स, ये जानते हो क्या आप? गुरुत्वीय तरंगे, ग्रेविटेशनल वेव्स पता है गुरुत्वीय तरंगों के बारे में?
बहुत अच्छा, ये भी लास्ट क्लास में ही कराया था मैंने। जब आपको ग्रेविटेशनल वेव्स के बारे में पता है तो आपको एक चीज के बारे में और पता होगा, आपको फॉसिल स्टार के बारे में पता है, ओके, आपको व्हाइट ड्वार्फ, आपको रेड ड्वार्फ पता है। अच्छा चलो ये सब पता है, आप मुझे बताओ न्यूट्रॉन स्टार के बारे में पता है क्या आपको? न्यूट्रॉन स्टार क्या होता है? What is this neutron star? Neutron star, ठीक है, न्यूट्रॉन स्टार के बारे में भी पता है। चलो मुझे ये बताओ, क्या आप जानते हो what is supernova? Supernova, supernova. चलो आप मुझे बताइए, क्या आप नेबुला के बारे में जानते हो? नेबुला क्या होती है? नेबुला कौन बच्चा बताएगा? नेबुला क्या होती है? क्या कोई बच्चा जवाब देगा? नेबुला को डिफाइन करेगा कोई? नेबुला क्या होता है? नेबुला बताओ क्या होती है नेबुला? ये मान के चलो बेटा बहुत सारे UPSC के क्वेश्चन ही लिख रहा हूं मैं, आपको ये रिवीजन लग रहा है, आपको ये रिवीजन लग रहा है, लेकिन अपने आप में इनमें से हर कोई एक क्वेश्चन बन सकता है, हर कोई क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो ये मैंने बताया था गैस और धूल के बादल है और स्टार्स की नर्सरी बोलते हैं, यहां नए तारे उत्पन्न होते हैं, नए तारे पैदा होते हैं इसमें। तो ये क्या है? गैस एंड डस्ट क्लाउड है ये।
ठीक है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही उम्दा आपका प्रदर्शन है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूं अभी cosmology से कोई भी क्वेश्चन आएगा हमारी रेंज से बाहर नहीं जाएगा। देखो cosmology पे जो cosmology के ऊपर क्वेश्चन आएंगे वो किस किस चीज पे आ सकते हैं, चलो उस पे बात करते हैं। cosmology पे जो क्वेश्चन आएंगे, cosmology पे जो क्वेश्चन बनेगा वो कैसा बनेगा बेटा? एक तो टर्मिनोलॉजी, जो जितनी सारी मैंने आपको ये सारी टर्मिनोलॉजी बताई ना, इनमें से कोई भी टर्मिनोलॉजी हो सकती है जो UPSC प्रीलिम्स में आपसे पूछ सकता है। जैसे एक टर्मिनोलॉजी के रूप में मैं आपसे पूछ लेता हूं कि भाई गोल्डीलॉक्स जोन क्या होता है। अगर मैं आपसे पूछता हूं कि गोल्डीलॉक्स जोन क्या होता है, ओके, तो अपने आप में एक टर्मिनोलॉजी है, आपको पता होना चाहिए कि गोल्डीलॉक्स जोन क्या है, ग्रेविटेशनल वेव्स क्या होती है, ग्रेविटेशनल लेंसिंग क्या है, सिंगुलैरिटी क्या है, इवेंट होराइजन क्या है, ये सभी टर्म्स आपको क्लियर होने चाहिए। ओके, दूसरा जो क्वेश्चन आपका बनेगा, आपके जो मिशंस है, जो आपके जो आपके स्पेस मिशंस है, ओके, भेजा जाता है, कभी पूछ लेगा अपॉर्चुनिटी, कभी पाथफाइंडर, कभी कैसिनी, कभी पायनियर, कभी किसी भी नाम से आपका किसी भी स्पेस मिशन को UPSC आपसे पूछ सकता है। ठीक है, UPSC की बात कर रहे हैं बेटा, UPSC के जो ज्यादातर क्वेश्चन होंगे, ओके, कभी अगर कभी अगर उसने पूछा कुछ हल्के क्वेश्चन भी पूछ सकता है वो आपसे, जैसे किसी प्लेनेट को, है ना, किसी प्लेनेट का और उसके सैटेलाइट्स को लेके क्वेश्चन पूछ सकता है, प्लैनेट्स एंड सैटेलाइट्स को लेके। किसी भी प्लेनेट का कोई स्पेशल फीचर है, कोई उसकी कोई विशेष विशेषता है, उसके स्पेशल फीचर्स पे क्वेश्चन वो आपसे पूछ सकता है। तो ये तीन चार टाइप का क्वेश्चन आ सकता है, या वो आपसे मैच वाला क्वेश्चन पूछ सकता है, एम ए है ना, मैच दी फॉलोइंग करके कुछ भी दे सकता है वो, मैच दी फॉलोइंग करके वो दे देगा, एक तरफ प्लैनेट्स दे देगा और दूसरी तरफ मिशंस दे देगा, और फिर बाद में पूछेगा इनमें से एक दो तीन कोई प्लेनेट दे दिए, उनके ऊपर कोई मिशन जो भेजे गए हैं वो पूछ लिए। बाद में पूछेगा वो आपसे ए बी सी या डी क्या है। ओके।
ठीक है, तो आप अपने दिमाग में याद रखना बेटा, मेरे हिसाब से अगर आप मुझसे पूछो कि सर अगर UPSC जाएगा तो मेरे हिसाब से सबसे पहली प्रायोरिटी इस टाइप के क्वेश्चन की है, फर्स्ट प्रायोरिटी वाले क्वेश्चन है, ये फर्स्ट प्रायोरिटी वाले क्वेश्चन है, यहां से पूछे जाने चाहिए। उसके बाद UPSC की सेकंड प्रायोरिटी में इस टाइप के क्वेश्चन है, उसके बाद ये थर्ड और फोर्थ प्रायोरिटी वाले क्वेश्चन आएंगे, आ कुछ भी सकता है। तो इसीलिए आप अलर्ट रहे, आपको न्यूज़पेपर में, करंट अफेयर में, मैगजीन में कुछ भी स्पेस की टर्मिनोलॉजी मिले तो याद रखना वो आपका एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। चले यहां से आगे अब चलते हैं, लास्ट session में हम आ गए थे मरकरी। तो पृथ्वी, सौर मंडल और उसके ग्रहों की बात कर रहे हैं। तो ये देखो जैसे ये मरकरी वाला आ गया तो ये ये थर्ड टाइप वाले क्वेश्चन है, ये थर्ड टाइप मतलब इस कैटेगरी वाले क्वेश्चन है ये, अगर आएंगे तो फर्स्ट दो कैटेगरी, फर्स्ट वाली कैटेगरी में करा चुका, अब ये थर्ड कैटेगरी का है। इसी कैटेगरी पे हम साथ के साथ इनके स्पेस मिशन भी देखेंगे कि अगर कोई से प्लेनेट पे उनका कौन सा मिशन है। तो इन दोनों चीजों को मैं आपको एक साथ ही पढ़ा रहा हूं अभी। तो सबसे पहले आया हमारा मरकरी। तो कुछ स्पेशल विशेषताएं आप जानते हो, सूरज के सबसे ज्यादा नजदीक है। दो क्वेश्चन आप और तैयार कर लेना बेटा, दो क्वेश्चन और जो UPSC आपसे पूछेगा या पूछ सकता है या स्टेट सर्विस वाले पूछ सकते हैं। दो टाइप के क्वेश्चन, एक तो हमें सन से डिस्टेंस के हिसाब से हमें प्लैनेट्स देखने हैं, डिस्टेंस के हिसाब से कि सूरज से दूरी के साथ साथ कौन कौन से आपके प्लैनेट्स आते हैं, तो डिस्टेंस के हिसाब से हमें प्लैनेट्स देखने हैं। दूसरा, सन से हम जब ये सन है हमारे सोलर सिस्टम में हम देखेंगे size of size of the planets, ये देखेंगे हम किसका सबसे बड़ा साइज है, किसका सबसे छोटा साइज है। तो एक तो हम साइज की बात करेंगे, दूसरा हम क्या करेंगे, डिस्टेंस की बात करेंगे। तो इस चीज को ध्यान रखना आप। तीसरा तीसरा जो बात पूछ सकता है वो number of satellites, number of satellites, उपग्रहों की संख्या, उपग्रहों की संख्या। भाई जैसे हम बोलते हैं ना हमारे पृथ्वी का एक उपग्रह है, नेचुरल प्राकृतिक उपग्रह है चंद्रमा, वैसे तो आर्टिफिशियल हम भेजते ही रहते हैं बहुत सारी सैटेलाइट्स। तो number of satellites, size of planets, इनका डिसेंडिंग ऑर्डर, असेंडिंग ऑर्डर, घटता क्रम या बढ़ता क्रम, दोनों में से कुछ भी पूछ सकता है, घटता क्रम या बढ़ता क्रम।
ठीक है, ओके। तो अब बात करते हैं मरकरी। अब आपको पता है सन के सबसे ज्यादा नजदीक है, तो बुध सौर मंडल का सबसे छोटा और सूर्य के सबसे ज्यादा नजदीक है। अगर इसके व्यास की बात करें, व्यास का मतलब बेटा डायामीटर, जैसे ये आपका है तो ये इसका व्यास है, ये इसका सेंटर है, ये भी इसका व्यास है, ये भी इसका व्यास है, ठीक है। एक्स वन एक्स टू है ना, ये वाई वन वाई टू सब जेड वन जेड टू। तो अगर इसके व्यास की बात करें, है ना, व्यास की बात कर रहा है ये, इसका व्यास लगभग उनचास सौ किलोमीटर है। यानी कि अगर मैं इसके रेडियस की बात करूं तो रेडियस इसके हाफ होगी। काफी छोटा प्लेनेट है और सूर्य की परिक्रमा यानी कि सूरज के चारों तरफ चक्कर काट रहा है ये। इसकी सूर्य से दूरी बदलती रहती है। दूरी तो जैसे हमारी अर्थ की भी बदलती है। दूरी बदलने का मतलब क्या है, ये सन है, कभी इसके नजदीक होगा तो कभी दूर। यहां पे ये मरकरी है, ओके, कभी दूर है तो हो सकता है चक्कर काटते हुए कभी इसके पास भी हो ये, तो दूर सूर्य से दूरी बदलती रहती है। अब सूरज के नजदीक है बेटा और सूरज की हीट के सबसे ज्यादा निकट है, तो, तो सौर मंडल का सबसे छोटा भी है और सूर्य के सबसे निकटतम ग्रह है। वायुमंडल यहां पे नहीं है क्योंकि इसका गुरुत्वाकर्षण बल कमजोर है, तो वायुमंडल का अभाव है। और अगर देखिए टेम्परेचर, यहां पे देखो 560 डिग्री सेल्सियस के आसपास यहां पे टेम्परेचर मिलता है, काफी नजदीक है। ये सन है, इसके जस्ट बाजू में ही ये मरकरी है, इसके नजदीक है, सबसे छोटा है। ग्रेविटेशनल जो इसका गुरुत्वीय बल कमजोर होने के कारण वायुमंडल नहीं है, तापमान सर्वाधिक यहीं पर मिलता है और उनचास सौ किलोमीटर के आसपास इसका व्यास है। ओके, अब आपको इतना सारा लिखना है या नहीं लिखना, मैं आपको बताता हूं आज वाली क्लास को कैसे मेंटेन करोगे। सुन लो बेटा, आज वाली क्लास को अगर आपको बोला जाए कैसे इसको मेंटेन करोगे, आपने कुछ नहीं करना। आपका जो ए फोर साइज पेज है ना, आपके रजिस्टर का जो पेज है, ये आपके रजिस्टर का पेज है, बड़ी बड़ी राम कहानी नहीं लिखनी हमें, ये रजिस्टर का पेज है। ओके, यहां पे आप लिख लेना, यहां पे लिखना प्लैनेट्स, एक एक करके उसकी विशेषता देखते चले जाना, ठीक है, प्लैनेट्स। और उसके बाद अगर आप उसमें देखें, यहां पे लिखने ला उस प्लेनेट के सैटेलाइट कितने हैं, सैटेलाइट्स कितने हैं, ये एक विशेष विशेषता हो जाएगी। और उसके फिर स्पेशल फीचर्स देख लेना।
बस ऐसे कर करके आपने बना लेना है। दो पेज पे, मतलब आगे और पीछे में आपका बहुत छोटा छोटा लिखना है बेटा, बड़े बड़े शब्द नहीं लिखने। उसके कितने सैटेलाइट है नहीं है, उसकी जो विशेषता है, चार पांच ऐसे बुलेट पॉइंट में लिख के आगे बढ़ जाना। याद रहेगा ये? ओके बेटा, नोट्स का मेंटेनेंस बहुत ज्यादा जरूरी है। बहुत सारे बच्चे जब बिल्कुल UPSC की तैयारी की शुरुआत करते हैं, उनको बेसिक बेसिक प्रॉब्लम तैयारी में क्या होती है, आपको डे वन से नहीं पता कि नोट्स कैसे बनेंगे, नोट्स कैसे बनने हैं। अगर आपको डे वन से नोट्स मेकिंग नहीं आता तो आपका बहुत सारा UPSC का जो तैयारी में जो एफर्ट्स है वो बेटा आपके खराब हो जाएंगे, खराब हो जाएंगे, क्योंकि अल्टीमेटली ये वो वही नोट्स है जिसके सहारे आपका सिलेक्शन होगा। तो सभी बच्चों को मैं कहता हूं, एक तो ए फोर साइज पेपर ले, ए फोर साइज के जो पेपर आते हैं, और प्लेन पेपर ले, है ना, प्लेन, कुछ लिखा हुआ ना हो। कुछ बच्चे जो लाइन वाले पेपर को यूज करते हैं, बेटा UPSC आपको लाइन वाले पेपर नहीं देने वाली, आप प्लेन पेपर को ही यूज करें। और जब भी आप नोट्स मेकिंग करें, सपोज करो ये आपका रजिस्टर का पेज है, इसमें इस पेज का लेफ्ट हैंड साइड पे इतना हिस्सा खाली छोड़ देना और इसी पेज का राइट हैंड साइड पे इतना हिस्सा खाली छोड़ देना, क्योंकि कल को जब आपको जीरोक्स करानी होगी, चीजों को एक साथ कंबाइंड करना होगा, स्पायरल कराना होगा, तब ये आपको हेल्प करेगा। इधर वाला इतना मार्जिन छोड़ देना, इधर भी मार्जिन छोड़ के तब नोट्स मेकिंग करना। और डे वन से अपने ही नोट्स बनाओ। शुरुआत में पाँच छह महीना लगेगा भाई आपको, आठ महीना, नौ महीना, दस महीना लग सकता है नोट्स मेकिंग में, लेकिन अल्टीमेटली आपके नोट्स के सहारे ही आप इस एग्जाम को जीतोगे। आज तक आपने ऐसा कोई भी टॉपर नहीं देखा होगा जिसने ये बोला हो, वो कुछ भी क्रांतिकारी बातें बोल सकता है कोई भी टॉपर, लेकिन किसी भी टॉपर को आप ये बोलते हुए नहीं सुनोगे कि मैंने मेरा नोट्स नहीं बनाया, या वो आपको ये कहता हुआ मिल जाएगा कि भाई मैंने तो पीडीएफ से ही काम कर लिया था, या मैंने तो मेरे दोस्त के नोट्स ले लिए थे। सिलेक्शन के बाद सब अपने कॉपी पेन रजिस्टर दिखाते हैं, ये देखो मेरा रजिस्टर। तो जब इतनी सारी अच्छी अच्छी बातें सीखते हो उनसे, तो नोट्स मेकिंग भी सीखो। ओके, ऐसे सिर्फ देखने से ख्वाब पूरा नहीं होता भाई, है ना, फिर तो पूरी दुनिया देखती है। हर कोई ख्वाब देखने लगे महेंद्र सिंह धोनी बनने का तो बन गया, है ना, कोई कोई बनेगा धोनी आपका।
तो चलो, तो सूर्य की एक परिक्रमा, जैसे हम पृथ्वी सूरज के चारों तरफ चक्कर काटती है, 365 दिन के आसपास लगते हैं। सूरज के चारों तरफ चक्कर काटेगा बुध भी, लेकिन सिर्फ 88 डेज लेता है। काफी नजदीक है, काफी नजदीक है भाई। पृथ्वी का तो पथ भी काफी बड़ा है ना बेटा, काफी दूर है, तो ज्यादा टाइम ले रहा है, ये नजदीक है। तो यह वही समय है जब ये अपने अक्ष पर चारों तरफ एक चक्कर पूरा करने में समय लेता है। देखो, कुछ बातों को लेके कुछ बच्चों के मन में कंफ्यूजन हो जाता है। जैसे आ, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर हमने एनसीईआरटी में एक लाइन पढ़ी है चंद्रमा के रेफरेंस में कि चंद्रमा जितने टाइम में पृथ्वी का चक्कर काटता है उतने ही टाइम पे अपने एक्सिस पे भी चक्कर काटता है, और यही कारण है कि चंद्रमा का एक ही हिस्सा हमें दिखता है। कल एक बच्चे का यह सवाल था कि सर ये कैसे पॉसिबल है? मैंने कहा पॉसिबल तो यही है, पॉसिबिलिटी नहीं, वास्तविकता यही है बेटा। कोई भी प्लेनेट है या कोई भी अंतरिक्षीय पिंड है, दो गति उसमें आपको हमेशा देखने को मिलेगी। एक तो वो अपने एक्सिस पे घूम रहा है, ओके, दूसरा अपने एक्सिस पे घूमने के साथ साथ वो किसी भी किसी दूसरी बॉडी के चारों तरफ चक्कर काट रहा है। <clears throat> तो सपोज करो ये चंद्रमा है और ये पृथ्वी है, सेम चीज ऐसी ऐसी बात हो रही है किस पे, बुध पे भी। कहते हैं बुध 88 दिन में तो सूरज के चारों तरफ चक्कर काटता है और 88 दिन में ही अपने अक्ष पर चक्कर काटता है। तो अक्ष तो समझ गए, पृथ्वी पर जैसे दिन रात होते हैं वो अपने एक्सिस पे रोटेट करती है बेटा 24 घंटे में। तो जो चंद्रमा हुआ या इस रेफरेंस में जहां हम पढ़ रहे हैं मरकरी, अब ये क्या करते हैं, 24 घंटे में चक्कर नहीं काट रहे अपने एक्सिस पे, मतलब जैसे पृथ्वी काट लेती ना 24 घंटे में दिन रात आपके दोनों हो गए। बुध के साथ और चंद्रमा के साथ ऐसा नहीं है, मतलब बुध 88 दिन ले रहा है अपने एक अपने एक्सिस पे चक्कर काटने में 88 दिन ले रहा है, और इतना ही टाइम वो सूरज के चारों तरफ चक्कर काटने में भी ले रहा है। यानी कि तो फिर हुआ क्या, ये सन है, अब इसके चारों तरफ चक्कर काटेगा ये 88 दिन में, चारों तरफ चक्कर काट रहा है 88 दिन में, लेकिन ये अपने एक्सिस पे भी रोटेट हो रहा है। तो थोड़ा सा अपने एक्सिस पे रोटेट हुआ, थोड़ा सा आगे बढ़ा, थोड़ा सा अपने एक्सिस पे रोटेट हुआ, थोड़ा सा आगे बढ़ा, थोड़ा सा अपने एक्सिस पर रोटेट हुआ, थोड़ा सा आगे बढ़ा, रोटेट आगे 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 आगे। तो अल्टीमेटली इसका वन एक ही तरफ का जो इसका फेस है वो नजर आएगा। आई बात समझ में? ये पॉइंट क्लियर हुआ आपको? जल्दी से जवाब दीजिए। ठीक है, वेल डन, ओके, बहुत बढ़िया।
ठीक है, आगे चले। अब, अब कुछ चीजें बेटा मैं आपको एक चीज बता देता हूं, कुछ चीजें फैक्चुअली थोड़ा सा डिफर कर सकती है, फैक्चुअली थोड़ा डिफर कर सकती है, फैक्चुअली, फैक्चुअल में थोड़ा डिफर कर सकती है, लेकिन जहां इतना फैक्चुअल डिफरेंस होता है UPSC कभी भी आपको वहां पे ट्रैप नहीं करेगा, है ना। UPSC आपको कभी भी ऐसे ट्रैप नहीं करेगा कि मतलब एक बच्चे ने बोला सर शायद एनसीईआरटी में उसके जो परिक्रमण का टाइम थोड़ा डिफरेंट है, दैट मे बी हो सकता है, ओके, मैं भी उसको एक बार क्रॉस चेक कर लूंगा, लेकिन मैं आपको एक इन जनरल बता रहा हूं मैं आपको कि जिन चीजों में इस तरह की बातें होती है ना UPSC वहां आपको कभी भी ट्रैप नहीं करेगा। UPSC ऐसे में थोड़ा ब्रॉडर एस्पेक्ट लेके क्वेश्चन पूछता है कि सूरज के चारों तरफ चक्कर काटने के समय के हिसाब से ग्रहों का क्रम बताओ, बढ़ता हुआ क्रम, कौन कितना ज्यादा टाइम लेता है, कौन कितना कम टाइम लेगा। तो UPSC तो नहीं फंसाएगा, बाकी आपको one day exam, state services वाले एग्जाम, वहां पे दिक्कत हो सकती है। इस फैक्ट को मैं एक बार चेक कर लूंगा, okay, don't worry, don't worry, मैं चेक कर लूंगा, ओके ओके, चलो चेक कर लेंगे, इससे आगे निकलो बेटा, हो जाएगा ये। अब ये कहता है बुध का वह भाग जो सूरज के सामने है उधर टेम्परेचर ज्यादा है और जो सूरज के पीछे उधर टेम्परेचर कम है। तो क्योंकि जो फेस बेटा सूरज के सामने रहेगा तो उधर डेफिनेटली सी बात है टेम्परेचर ज्यादा रहने वाला है। उसके बाद है कमजोर गुरुत्वाकर्षण बल के कारण इस ग्रह पर वायुमंडल नहीं है। समझ गए, गुरुत्वाकर्षण बल कमजोर है जो बांधे रखता है आपके एटमॉस्फेयर को। तो अगर UPSC कभी पूछ भी ले कि पृथ्वी पर जो वायुमंडल पाया जाता है, पृथ्वी पर जो वायुमंडल है वो किस कारण से है? पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, जो उन गैसेस को वो बांधे रखते हैं हमारे एटमॉस्फेयर से। ठीक है, तो बुध का काफी कमजोर गुरुत्वाकर्षण बल है तो वायुमंडल नहीं है। अब बुध के बारे में हमें पता कैसे चला? हमने 1974 में, है ना, एक हमने एक अंतरिक्ष यान भेजा था जिसका नाम है मैरिनर 10। ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया बेटा, ये उस कैटेगरी में क्वेश्चन हो गया कि किसी प्लेनेट्स को स्टडी करने के लिए हमारा कौन सा मिशन है, तो ये बुध के लिए है हमारा मैरिनर 10।
आ गई याद? मरीनर टेन, इसको याद कर लेना बेटा, वो जो मैंने आपको बताया था कि बुध के लिए हमने क्या भेजा है, मैरिनर टेन। ओके ठीक है। उसके बाद हालांकि यह एक उज्जवल ग्रह है लेकिन बहुत ज्यादा अध्ययन नहीं हो पाया क्योंकि बहुत कम टाइम के लिए दिखता है बेटा, है ना। मैंने देखा, बोला कि बहुत जल्दी सूरज के चारों तरफ चक्कर काट ले रहा है, तो बहुत छोटी अवधि के लिए दिखाई देता है। और बुध का, इसलिए इसको बहुत ज्यादा हम स्टडी भी नहीं कर पा रहे। और बुध का अधिक घनत्व, बुध के ऊपर डेंसिटी ज्यादा पाई जा रही है, तो कारण है डेंसिटी का ज्यादा होने का मतलब है वहां पे भारी तत्व और उसका जो क्रोड है वो लोहे से निर्मित है। और याद रखना बुध का कोई, याद रखना बेटा, कोई प्राकृतिक उपग्रह नहीं है। प्राकृतिक मतलब नेचुरल, नेचुरल सैटेलाइट नहीं है। नेचुरल सैटेलाइट का मतलब जो, मतलब बुध के निर्माण के दौरान जब ये प्लैनेट्स बन रहे थे, जैसे अर्थ के पास मून है वैसा नेचुरल नहीं है, लेकिन हो सकता है कल को हम बुध को स्टडी करने के लिए पचास सैटेलाइट भेज दे, तो वो बुध के चारों तरफ चक्कर तो काट रहे हैं लेकिन वो नेचुरल नहीं है, वो क्या होंगे? आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स। समझ में आया? तो आर्टिफिशियल सैटेलाइट, तो क्वेश्चन देखना बेटा, है ना, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना। कहता है बुध का कोई भी प्राकृतिक सैटेलाइट, नेचुरल सैटेलाइट नहीं है। ठीक है। उसके बाद आया वीनस, शुक्र, है ना। शुक्र ग्रह कहते हैं सुबह के टाइम में तो दिखता है ईस्ट डायरेक्शन में और इवनिंग में दिखता है ये वेस्ट में, इवनिंग में दिखता है ये वेस्ट में। और, और अपने अक्ष पर, जैसे मैंने बोला पृथ्वी, अगर मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, पृथ्वी अपना, ये पृथ्वी का एक्स अक्ष है, एक्सिस है, ये पृथ्वी का एक्सिस है, और अगर मैं पूछता हूं आपसे कि ये एक्सिस पे रोटेशन वेस्ट से ईस्ट है या ईस्ट से वेस्ट है, मतलब अगर मैं इधर वेस्ट लिखूं और अगर मैं इधर लिखता हूं ईस्ट, और मैं आपसे पूछता हूं पृथ्वी अपने अक्ष पर वेस्ट से ईस्ट रोटेट करती है या ईस्ट से वेस्ट रोटेट करती है?
ठीक है, बच्चों का जवाब आ रहा है सर वेस्ट से ईस्ट करती है, लेकिन बुध अपने अक्ष पर ईस्ट से वेस्ट रोटेट करता है, उल्टा है भाई वो। तो यह अपने अक्ष पर दूसरे ग्रहों की अपेक्षा विपरीत दिशा में घूर्णन करता है, ये ईस्ट से वेस्ट चलता है, उल्टा है इसका मामला। एक और ऐसा प्लेनेट है, मतलब हमारे सौर मंडल में दो ऐसे प्लेनेट है जो ईस्ट से वेस्ट रोटेट करते हैं। तो ये जो शुक्र है, शुक्र सॉरी शुक्र क्या कर रहा है, मैंने बुध बोला था शायद, सॉरी, शुक्र क्या कर रहा है, ईस्ट से वेस्ट रोटेट कर रहा है। एक और प्लेनेट है, मैंने मरकरी बोल दिया था क्या, मरकरी नहीं है भाई, वीनस की बात कर रहे हैं। हमारे सौर मंडल में एक और ऐसा ग्रह है, वो भी अपने अक्ष पर ईस्ट से वेस्ट रोटेट करता है, बाकी सब वेस्ट से ईस्ट रोटेट कर रहे हैं। ठीक है, तो सूर्य की एक चक्कर पूरा लगाने में लगभग 225 दिन, यानी कि बुध से ज्यादा टाइम ले रहा है, और इसकी सूर्य से दूरी लगभग 10 करोड़ किलोमीटर है। हमारी तो एवरेज 14 करोड़ किलोमीटर से ज्यादा है। और इसका वायुमंडल पृथ्वी से भिन्न है। हमारे पृथ्वी के वायुमंडल में आप जानते हो नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, बाकी सारी गैसेस मिल रही है, इधर कुछ अलग ही मामला है। तो बुध के बाद सूर्य के सबसे ज्यादा निकटतम 10 करोड़ किलोमीटर की दूरी पर आकार और भार में, अगर इसका साइज देखे और इसका भार देखे तो पृथ्वी के बराबर है, इसीलिए हम इसे पृथ्वी का जुड़वा ग्रह है ना, जुड़वा ग्रह है ये। तो पृथ्वी का जुड़वा ग्रह किसको बोलते हैं, वीनस को। बहुत सारे बच्चे जब एग्जाम में ऐसा आ जाता है, UPSC तो नहीं पूछेगा, लेकिन स्टेट सर्विसेज या कोई वनडे एग्जाम में आ जाए तो वो मार्स को लगा देते हैं, मंगल को लगा देते हैं। मंगल को इसलिए लगा देते हैं, उनको लगता है कि मंगल पर भी जीवन की संभावना है और पृथ्वी पर भी जीवन है, तो जुड़वा बहन है ना, या जुड़वा ग्रह इसी को बोल देते हैं। तो जुड़वा ग्रह नहीं है, जुड़वा ग्रह है हमारा वीनस, शुक्र। याद रहेगा। और दूसरा पॉइंट है, पृथ्वी के सबसे ज्यादा निकट भी यही है, मासी जी का घर है ये, है ना। दो चीजें क्या, जुड़वा ग्रह और दूसरा पृथ्वी के निकटतम, पृथ्वी के निकटतम। तो ये दोनों के दोनों कौन है? शुक्र ही है। ठीक है, ओके। एक रूसी हमारा जांच यंत्र है विनेरा, जिसे 1967 में बनाया गया था। उसने पता लगाया था कि इस, इस ग्रह का वायुमंडलीय घनत्व पृथ्वी से 15 गुना ज्यादा है और यहां के वायुमंडल का लगभग 90% है ना। किसी किताब में देखो, एनसीईआरटी में कुछ और लिखा है, बहुत सारे स्टैंडर्ड बुक में कुछ और, तो मैंने इसको लगभग लिख दिया अप्रोक्सीमेटली 90% इसमें क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है। लेकिन नाइट्रोजन और ऑक्सीजन जैसी गैसें लगभग ना के बराबर विद्यमान है। तो यहां के वायुमंडल में है कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड, हाँ वही जो ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट कर रही है हमारे इधर पैदा, ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट, ये भरा पड़ा है यहां का वायुमंडल CO2 से, समझ गए। तो यहां पे तो ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट कितना जबरदस्त होगा, कितना जबरदस्त ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट है आपके वीनस के ऊपर, ये भी आप देख सकते हैं। उसके बाद इसके देखो UPSC आपको यहीं फंसा सकता है बेटा, समझो, सपोज करो, सपोज करो वो एक स्टेटमेंट, अरे भाई कुछ भी हो सकता है ना, ऐसा क्यों सोच रहे हो, कुछ भी हो सकता है। ये, ये कथन एक कथन है, उसने बोला शुक्र को पृथ्वी का जुड़वा उपग्रह कहा जाता, जुड़वा ग्रह कहा जाता है। सपोज करो ये स्टेटमेंट लिख दिया, कारण में कोई लिख दे ऐसे ही, ऐसे लिख दे कि शुक्र व पृथ्वी पर ग्रीन हाउस प्रभाव एक जैसा है या समान है, ग्रीन हाउस प्रभाव समान है, एक समान है। आप में को तो बहुत, अब इस चीज को, अब यार बेटा ये आपको ही दिमाग लगाना है। जब आप शुक्र को पढ़ रहे हो आपको पता है उधर 90% CO2 है और अर्थ पे तो पॉइंट में है, दशमलव में है, तो कैसे green house gas effect equal हो सकता है दोनों प्लेनेट्स का?
तो ये इतना लॉजिकली आपको ही पढ़ना है बेटा, हर चीज एग्जाम में बताने के लिए मैं नहीं आऊंगा, मैं आपको वेल प्रिपेयर्ड कर सकता हूं। इस दिमाग को खुला रखने की जिम्मेदारी आपकी ज्यादा है। मैं आपको एक स्टेटमेंट बताता हूं, है ना, एक स्टेटमेंट बताता हूं। एक बार, एक बार की बात है, गुरु द्रोणाचार्य, गुरु द्रोणाचार्य का नाम सुना है आपने? गुरु द्रोणाचार्य का नाम सुना होगा? द्रोणाचार्य जी का नाम सुना है आपने? कितने बच्चों ने सुना है? एक छोटा सा किस्सा समझाता हूं बेटा, है ना, छोटा सा किस्सा सुनाता हूं आपको। सुना है? सुना है। तो इस किस्से को जानने से पहले, अच्छा मैं भूल गया, इस क्लास के प्रति जो आपकी नैतिक जिम्मेदारी है पहले तो वो निभाइए। इस क्लास के प्रति आपकी जो नैतिक जिम्मेदारी है उसका निर्वहन कीजिए। फटाफट क्लास को लाइक कीजिए, तभी सुनाऊंगा भाई। बहुत ही अल्टीमेट, बहुत ही अल्टीमेट लेसन है जो देना बनता है। अभी आपको वो मैसेज आज के समय में बहुत रिक्वायर्ड है, पर्टिकुलरली उस बच्चे के लिए जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहा है। ओके, कर दिया। गुरु द्रोणाचार्य से पूछा, बच्चे तो कई बार टीचर्स में बहुत कुछ देख लेते हैं, है ना, किसी भी गुरु को मानने के लिए कोई भी बात उनकी पसंद आ सकती है बच्चों को। गुरु द्रोणाचार्य जी से पूछा गया कि आपको अर्जुन इतना प्रिय क्यों है, है ना, अर्जुन के गुरुजी थे द्रोणाचार्य, आपको अर्जुन इतना क्यों प्रिय है? या गुरुजी आप ये बताइए कि एक शिष्य के रूप में आप अपने शिष्य से चाहते क्या है, अपने शिष्य से आ, आप क्या उम्मीदें करते हो? तो द्रोणाचार्य जी बोलते हैं एक शिष्य से एक गुरु की उम्मीद यही हो सकती है कि वो अपना शुभ आकांक्षी हो। शुभ आकांक्षी, शुभ आकांक्षी होने का मतलब वो अपने लिए शुभ चाहता हो, अपने लिए बेहतर चाहता हो।
बोले इसका क्या मतलब है गुरुजी, आप ये बताइए। कह रहे इसका मतलब ये है, एक गुरु के रूप में मेरा काम है ज्ञान देना, बच्चों को तैयार करना, बेस्ट चीजें देना। लेकिन अगर एक बच्चे के मन में ये इच्छा ही नहीं है कि मुझे कुछ बड़ा करना है, कुछ नया करना है, अपना नाम करना है, या जो भी उसने मुझे कुछ नया सीखना है, तो दुनिया का कोई भी गुरु, चाहे गुरु द्रोणाचार्य हो या इस पृथ्वी का कोई भी गुरु हो, वो किसी बच्चे को कुछ नहीं सिखा सकता। तो जब तक उसके अंदर कुछ करने की इच्छा नहीं है, जब तक वो खुद मुक्ति नहीं चाहता, जब तक वो खुद आजादी नहीं चाहेगा, जब तक आप लोगों को खुद नहीं लगेगा कि यार मेरे आसपास की ऐसी सिचुएशंस है, मैं नहीं झेल सकता, मुझसे ये बर्दाश्त नहीं हो रहा, मैं चीजों को बदलना चाहता हूं, तभी मेरी क्लास आपके काम आएगी। ध्यान रखना, पहली प्यास आपके अंदर लगेगी। आपके अंदर प्यास नहीं है तो कोई गुरु आपको मुक्ति नहीं दिला सकता। आपके अंदर प्यास है, आप इसी क्लास से हजार चीजें सीख लोगे, और आपके अंदर प्यास नहीं है तो यूजलेस। तो अर्जुन प्रिय इसलिए था क्योंकि अर्जुन सीखता था, अर्जुन करके दिखाता था। तो शुभ आकांक्षी आपको खुद ही बनना पड़ेगा। तो एक टीचर के रूप में मैं भी आपको यही बोलता हूं कि आपको पहले खुद सोचना होगा कि क्या आपको अपनी गरीबी से मुक्ति चाहिए, क्या बेरोजगारी से बाहर निकलना है, क्या एक मान सम्मान से युक्त जीवन जीना है, क्या आपको घुटन महसूस हो रही है आसपास के माहौल से, क्या आपको लगता है यार मुझे इससे बाहर निकलना है, कैसे भी करूं, मुझे चीजें बदलनी है, कुछ नया करना है, अपने आप को खुली हवा में सांस लेने के लिए तैयार करना है। आपके अंदर ये बात नहीं है तो कुछ भी नहीं है। पहला कदम आपको ही बढ़ाना है। तो आपके अंदर प्यास नहीं है तो कोई जिसको प्यास ही नहीं लगी उसको, अरे वो तो वही बात होगी, आपको प्यास नहीं, मैं गिलास लेके खड़ा हूं, अरे भाई पढ़ ले यार, है ना यार, बेस्ट क्लास है ये, बदल के रख सकती है आपकी, अरे पढ़ ले भाई। आपको पढ़ना ही नहीं है तो मेरे बताने से क्या होगा, आपको प्यास लगी नहीं है तो मेरे ग्लास लेके खड़ा होने से भी क्या होगा। तो पहली प्यास भाई अपने अंदर लगाओ, ये दिल मांगे मोर, यस बोलो, आपको इतना जल्दी नहीं थकना है।
चले तो कहते हैं इस सतह का, इसकी सतह का तापमान लगभग 500 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास है। ओके, तो इसकी सतह का तापमान लगभग 500 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक है। बादलों की परतें इतनी अधिक मोटी है, थिक है इसका एटमॉस्फेयर, तो इसकी सतह को देख पाना, जैसे सपोज करो हमारी अर्थ है बेटा, है ना, अर्थ है, ये हमारा एटमॉस्फेयर है, आपको पता है यहां से लेके वो 600 किलोमीटर तक का हमारा वायुमंडल था। कहते हैं तो हमारा वायुमंडल थोड़ा ट्रांसपेरेंट है। कहते हैं जैसे ही आप शुक्र पर जाओगे, शुक्र पर जाओगे, इसका वायुमंडल थोड़ा थिक है, थिक है, थिक है। तो इसको, इसके जो सरफेस है, ये जो इसका सरफेस है, इसको सरफेस को देख पाना मुश्किल है, तो सतह को देख पाना मुश्किल है। और अरुण की भांति यह भी, दूसरा मैंने बोला था ना, दो ऐसे प्लेनेट हैं हमारे सोलर सिस्टम में जो ईस्ट से वेस्ट रोटेट करते हैं, है ना। अरुण की भांति यह भी विपरीत दिशा में पूर्व से पश्चिम में घूर्णन करता है। तो दो प्लेनेट याद रखना, एक है वीनस जिसको आप बोलते हो शुक्र, और दूसरा है यूरेनस जिसको आप बोलते हो अरुण। ये दोनों ही जो प्लेनेट है आपके अपने एक्सिस पे ईस्ट टू वेस्ट रोटेट करते हैं, ये वाली बात है, ठीक है। तो शुक्र गर्म और तपता हुआ ग्रह है, गर्म है, सूर्य और चंद्रमा को छोड़कर पृथ्वी से दिखाई देने वाला सबसे ज्यादा चमकीला खगोलीय पिंड यही है। मतलब पृथ्वी से जब आप देखते हो तो सबसे ज्यादा चमकीला अर्थ से क्या नजर आता है? अर्थ से सबसे ज्यादा चमकीला नजर आता है आपको सन, उसके बाद आपको दिखाई देता है मून। कहते हैं जो तीसरी चीज दिखाई देती है सबसे ज्यादा ब्राइट वो है वीनस। तो सबसे चमकीला खगोलीय पिंड है पृथ्वी से, अगर पृथ्वी से देखो, और इसके वायुमंडल के अंदर, और इसके वायुमंडल के अंदर सल्फ्यूरिक एसिड के क्लाउड्स है, क्लाउड्स है बेटा, क्लाउड्स, मतलब इसके जो वायुमंडल में जो बादल है ना, सल्फ्यूरिक एसिड के क्लाउड है, ठीक है। उसके कारण से क्या होता है, ये आपको चमकीला नजर आता है।
डन। अब वायुमंडल में मैंने बताया था लगभग 90% कार्बन डाइऑक्साइड, शेष नाइट्रोजन, जलवाष्प या अन्य बहुत कम मात्रा में है। अब क्योंकि ये सुबह और शाम के टाइम दिखाई देता है अर्थ से, इसीलिए सुबह के समय तो ये पूर्वी आकाश में और शाम के टाइम, इवनिंग के टाइम ये पश्चिम दिशा में दिखाई देने के कारण इसको हम क्या बोलते हैं? Morning star and evening star, याद रखना। तो अगर पूछ लिया जाए किस प्लेनेट को morning star and evening star बोलते हैं, तो नाम है वीनस। वीनस, शुक्र, पृथ्वी का जुड़वा ग्रह वीनस। ओके, नेक्स्ट आ गया अर्थ, हमारी अर्थ। तो, तो पृथ्वी का परिक्रमण पथ आप जानते हैं, ये सन है, सन के चारों तरफ एक अंडाकार या दीर्घवृत्तीय मार्ग में चक्कर काटती है। कभी इसके नजदीक होती है अर्थ, कभी इससे दूर होती है। तो जब दूर होती है वो मैंने आपको बताया था अपहीलियन है, यानी कि अपसौर, सूरज से दूर है। और जब नजदीक होती है तब इसको बोलते हैं उपसौर। ये पैरहीलियन है और ये है अपहीलियन, उपसौर और अपसौर। तो सूर्य की और पृथ्वी के बीच की दूरी अगर UPSC स्टेटमेंट देता है, सुनो बेटा, थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी सी बातें हैं, उनको थोड़ा खोलना सीखो। अगर UPSC कहता है कि पृथ्वी से सूर्य की दूरी स्थिर है, तो आपको क्या लगता है, यस और नो? क्या लगता है आपको, यस और नो? क्यों? तो बस ये छोटी छोटी चीजें ध्यान रखना है बेटा। मार्ग उसका दीर्घवृत्तीय मार्ग पर चक्कर काट रही है, कभी नजदीक आती है कभी दूर जाती है, इसलिए स्थिर नहीं है, बदलती रहती है। तो सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी में परिवर्तन होता रहता है। 3 जनवरी के दिन, अभी जो 3 जनवरी आएगी, यस, जो 3 जनवरी आने वाली है वो सबसे ज्यादा नजदीक होगी। 3 जनवरी के दिन सबसे ज्यादा नजदीक होगी। और जब 4 जुलाई होती है तो पृथ्वी सूरज से सबसे ज्यादा दूर होती है। आप बोलोगे सर क्या आप पढ़ा रहे हो, अभी 3 जनवरी आने वाली है और हमने तो स्वेटर और जर्सी पहन लिए, तो काहे का नजदीक, सेट नहीं बैठ रही गुरुजी बात। और 4 जुलाई को आप बोलते हो दूर है, तो दूर है तो जब पृथ्वी दूर है तो गर्मी कम लगनी चाहिए। उस टाइम पे तो हम भाई एसी की हवा में बैठते हैं, कूलर पंखे की हवा में बैठते हैं, तो ऐसा क्यों?
ठीक है, बताओ ऐसा क्यों? किसी के पास जवाब है? भाई देखो, जब 3 जनवरी के दिन नजदीक होती है तो सूरज क्या होता है? दक्षिणायन, दक्षिणी गोलार्ध में चमकता है। उत्तरी दक्षिणायन का मतलब गर्मी है दक्षिणी गोलार्ध में, गर्मी दक्षिणी गोलार्ध में है। उत्तरी गोलार्ध में क्या है? यहां शीत ऋतु है। तो हमें यह प्रभाव उत्तरी गोलार्ध में रहने वालों को फील नहीं होता। चार जुलाई के दिन, चार जुलाई के दिन वो जब दूर होती है, लेकिन उस टाइम पर सूरज उत्तरायण होता है। यहां पर सूरज होता है उत्तरायण, उत्तरी गोलार्ध में चमकता है। तो चार जुलाई के दिन दक्षिणी गोलार्ध में ठंड होगी, शीत ऋतु। आई बात समझ में? उत्तरायण और दक्षिणायन वाला कंसेप्ट लग रहा है बेटा, इस चीज को ध्यान रखना। तो तीन जनवरी को न्यूनतम दूरी होती है 14.7 करोड़ किलोमीटर, इसको 14.7 करोड़ किलोमीटर, ओके। और 4 जुलाई को अधिकतम होती है 15.2 करोड़ किलोमीटर होती है। और अगर हम ये देखो, और कितनी प्यारी है ना अर्थ, देख के ही दिल खुश हो जाता है। कुछ भी कहो, इस प्रकृति में, मतलब इस सृष्टि में प्रकृति से खूबसूरत कुछ है ही नहीं, ये बात तो माननी पड़ेगी। तो एकमात्र ऐसा ग्रह है जहां पर जीवन संभव है और हम अपने आसपास हमें जीवित चीजें दिखाई पड़ती है ना। बहुत सारे वनस्पति जगत भी है, जंतु जगत भी है और हम इंसान भी देखते हैं। तो एकमात्र ऐसा अभी तक जो हमें ज्ञात है, याद रखना, चारों तरफ सजीव चीजें देख पाते हैं हम। और सौर मंडल का ऐसा अकेला ग्रह है जहां पर तापमान, ऑक्सीजन और प्रचुर मात्रा में जल की उपस्थिति के कारण जीवन संभव होता है। और मैंने आपको क्या बताया था, हमारी जो अर्थ है, हमारी जो अर्थ है वो क्या है, सन के, सूर्य के गोल्डीलॉक्स जोन में है, गोल्डीलॉक्स जोन में है, निवास्य, निवासीय क्षेत्र में है, इसलिए यहां पे जीवन है। और अगर अर्थ को हम ले जाके शिफ्ट कर दे जुपिटर की जगह और जुपिटर को शिफ्ट कर दे अर्थ की जगह, तो जुपिटर क्या हो जाएगा, सन के गोल्डीलॉक्स जोन में आ जाएगा और अर्थ गोल्डीलॉक्स जोन से बाहर चली जाएगी, तो अर्थ पे फिर जीवन असंभव। तो हम गोल्डीलॉक्स जोन में है इसलिए लाइफ है हमारे पास।
ये बात याद रहेगी। पढ़ाया था ना मैंने cosmology lecture 2, गोल्डीलॉक्स जोन क्या होता है। ओके, तो UPSC ऐसा ही, UPSC ऐसा ही स्टेटमेंट बना के दे देगा, कुछ पता थोड़ी ना है। कथन, पृथ्वी पर सौर मंडल के अन्य ग्रहों की तुलना में जीवन पाया जाता है। कारण क्या हो सकता है? यहां पे लिख देंगे पृथ्वी सूर्य के गोल्डीलॉक्स जोन में है। समझ गए? ऐसा क्वेश्चन बना देगा। ठीक है, वेल डन, बहुत बढ़िया। एक सेकंड रुकिए, एक सेकंड, ये आपके कमेंट्स नहीं दिख रहे मुझे। ओके, तो ए और आर दोनों सही है और आर एक ही सही व्याख्या है। डन, चलो ये हो गया हमारा। उसके बाद आ गए जीवन से युक्त होने के कारण ही हम इसको ग्रीन प्लेनेट बोलते हैं ना, ग्रीन प्लेनेट भी बोलते हैं। और पृथ्वी का एक विशिष्ट आकार है जिसे हम बोलते हैं जियोड, है ना, जियोड या गोलाब इसको कहा जाता है।
डन। तो पृथ्वी का जो शेप पूछ लिया जाए तो जियोड है, इधर से थोड़ा फूली हुई, ध्रुवों की ओर से थोड़ा चपटी, ठीक। तो पृथ्वी एक चक्कर पूरा करने में है ना 360 डिग्री के घूर्णन में लगा समय एक नक्षत्र दिवस बोला जाता है, वन डे बोलते हैं। और अपने अक्ष पर वेस्ट से ईस्ट घूमती हुई है ना 23 घंटे 56 मिनट लगभग 4 सेकंड में एक चक्कर लगा लेती है, जिस कारण से दिन और रात होते हैं। तो अगर अभी, अगर कभी आपसे पूछ लिया जाए, है ना भाई, पूछा जा सकता है ना पृथ्वी पर दिन और रात क्यों होते हैं, तो दिन और रात होने का कारण है पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन, रोटेशन की वजह से दिन और रात होती है। तो क्या है रीजन? और रोटेशन। तो पृथ्वी से संबंधित कुछ तथ्य देख लो बेटा। इसका त्रिज्या, त्रिज्या मतलब जो रेडियस है, रेडियस का हाफ, सॉरी डायामीटर का हाफ, व्यास का, ये पूरा व्यास है अगर पृथ्वी का, इसका जो हाफ है उसको हम बोलेंगे त्रिज्या, रेडियस, त्रिज्या। भाई ये अर्थ है, ये इसका व्यास है, इसका जो हाफ होगा तो ये, ये हाफ है, दिस इज रेडियस, और जो ये कंप्लीट है दिस इज डायामीटर। तो 6371 किलोमीटर। विषुवत रेखीय व्यास विषुवत रेखा पर है 12756, और जैसे ध्रुवों की ओर जाओगे तो 12714। तो इसका मैंने आपको क्या, मैंने क्या बोला था कि पृथ्वी बिल्कुल सर्कल शेप में नहीं है बेटा, है ना, सर्कल के शेप में नहीं है। इक्वेटर पे डायामीटर ज्यादा है और ध्रुवों पे डायामीटर कम है। फर्क है बेटा, ये देखो लगभग 42 किलोमीटर का फर्क है। तो इसका एक उपग्रह है चंद्रमा, नाइट्रोजन यहाँ के वायुमंडल में लगभग 78%, ऑक्सीजन 21%, आर्गन 93, कार्बन डाइऑक्साइड 0.03% ऐसे मिलती है। घनत्व इतना है और वायुमंडल का जो एवरेज टेम्परेचर है 15 डिग्री सेंटीग्रेड। हम एवरेज की बात कर रहे हैं, पूरे पृथ्वी के वायुमंडल का एवरेज टेम्परेचर है लगभग, इसको लगभग लिख सकते हो, कुछ किताबों में आपको 15 से 16 डिग्री सेंटीग्रेड मिलेगा, 15 डिग्री सेंटीग्रेड से 16 डिग्री, तो आप इसको लगभग 15 डिग्री सेंटीग्रेड मान के चलना। फिर आया मंगल, मंगल यस, तो इस ग्रह का आकार पृथ्वी के आकार का लगभग आधा है, साइज हमारे अर्थ से हाफ है, और इसका जो व्यास है पृथ्वी के व्यास से लगभग वो भी आधे से ही थोड़ा ज्यादा है, और इसका जो भार है वो भी पृथ्वी के भार का 1/10 है, मतलब पृथ्वी पर जितना वेट है उसका 1/10 क्या है इसका, मंगल का है।
तो सूरज की चारों तरफ देखो, जो ग्रह जो ग्रह सूर्य से जितना दूर होता चला जाएगा उसका चक्कर काटने में उतना ही ज्यादा टाइम लगेगा। बुध को सबसे कम लग रहे थे, वीनस को उससे थोड़ा ज्यादा 255 के आसपास, पृथ्वी को 365 के आसपास। अब सूर्य से दूर जा रहे हैं हम, तो ये हो गया छह सौ सतासी दिन का समय लगता है यहां पे, और अपने अक्ष पर घूमने में एक दिन का समय। समझ गए? ये भी 24 घंटे में अपने अक्ष पे घूम लेती, अक्ष पर घूम लेती है, एक्सिस पे। कौन? मंगल। इस ग्रह का वायुमंडल पृथ्वी की तुलना में थोड़ा सा थिन है और मुख्यतः यहां पे नाइट्रोजन होने की संभावना ज्यादा पाई गई है यहां के वायुमंडल में। और जो आपका वीनस था, वीनस के वायुमंडल में क्या था? वीनस के वायुमंडल में था कार्बन डाइऑक्साइड। इधर ज्यादा क्या है? नाइट्रोजन। तो ऑक्सीजन की थोड़ी मात्रा है इधर, और आयरन ऑक्साइड की अधिकता के कारण यहां के इस इस ग्रह को हम क्या बोलते हैं? लाल ग्रह कहा जाता है। इसके दो छोटे छोटे से ग्रह है, एक है फोबोस और एक है डिमोस। जैसे पृथ्वी का एक प्राकृतिक उपग्रह है चंद्रमा, सेम मंगल ग्रह के भी दो उपग्रह है, एक का नाम है फोबोस और एक का नाम है डिमोस। हिंदी में लिख सकते हो, हिंदी में यही लिखोगे, फोबोस और ये है डिमोस। आया समझ में? लाल ग्रह भी बोला जाता है इसको। ये देख लीजिए, पृथ्वी के साइज का हाफ है ऑलमोस्ट, और इसको हम बोलते हैं रेड प्लेनेट। आयरन ऑक्साइड की अधिकता है यहां पे। ठीक है, कोई डाउट नहीं है आप लोगों का। तो यह सौर मंडल का एक ऐसा ग्रह है जिसकी सतह लोह तत्व और आयरन ऑक्साइड की अधिकता के कारण लाल रंग की है, इसी वजह से हम इसको लाल ग्रह भी बोलते हैं। एकमात्र ऐसा ग्रह है पृथ्वी के अलावा, पृथ्वी के अलावा जहां जीवन की संभावना व्यक्त की जा रही है।
कि यहां पर भी लाइफ हो सकती है। और क्योंकि मार्स ओडिसी है ना नाम का एक जो आर्टिफिशियल सैटेलाइट ने यहां पर बर्फ के छत्रकों और हिमसिंचित जल की उपस्थिति के संकेत दिए हैं। लग रहा है कि इधर भी जीवन के प्रमाण हो सकते हैं, लेकिन इसके वायुमंडल का लगभग 90% भाग है ना, 90% भाग, ये थोड़ा यहाँ पे थोड़ा फैक्चुअल एरर है, इस इस वाले इस वाले चीज को हम हटाते हैं, इस वाली चीज को हटा दो, ठीक है, आ जाओ। तो मंगल ग्रह पर भेजे गए कुछ अभियान है, इस वाली स्लाइड को कट कर लेना बेटा, मैं आपको कट करके ही दूंगा, मैं जब आपको पीडीएफ दूंगा तो इसको हटा के दूंगा। तो मंगल ग्रह पर भेजे गए अन्य अंतरिक्ष जो अभियान है कौन कौन से है, एक है पाथ फाइंडर, याद रखना पाथ फाइंडर, अगर कभी पूछ ले क्या है पाथ फाइंडर, मंगल ग्रह के लिए भेजे गए अभियान है। मार्स ओडिसी है, बीगल टू है, स्पिरिट है, अपॉर्चुनिटी है, ये सब है। फोबोस और डेमोस इसके दो उप, जो उपग्रह है। निक्स ओलंपिया मंगल ग्रह का सबसे ऊंचा पर्वत है, पर्वत चोटी है निक्स ओलंपिया। तो निक्स ओलंपिया, फोबोस, डिमोस और ये सब नाम इंपॉर्टेंट है बेटा। Pathfinder, Mars Odyssey, Beagle, Spirit, Opportunity, ये सब मंगल ग्रह के लिए हमने स्पेस मिशंस है ये हमारे। भारत ने भी भेजा था स्टडी के लिए, हमने मंगलयान भेजा था, जिसे 5 नवंबर 2013 को हमने इसरो के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था और सितंबर 2014 से मंगल ग्रह की ये परिक्रमा कर रहा है। तो तो चौथा मतलब मार्स पे ऐसा मिशन भेजने वाला दुनिया की चौथी ऐसी संस्था है हमारा इसरो। और पहले टाइम में है ना, फर्स्ट टाइम में ऐसा करने वाला, यानी कि फर्स्ट अटेम्प्ट में UPSC क्वालिफाई करने वाला है भारत का मंगलयान। कहते नहीं पहले ही अटेम्प्ट में IAS बन गया, ऑल इंडिया रैंक वन। तो मार्स के ऊपर, मंगल के ऊपर पहली बार के में ही सफल हमारा ये अभियान है। कौन सा? मंगलयान। मार्स ऑर्बिटर मिशन को जो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है आंध्र प्रदेश में, वहां से पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है हमारा P S L V C twenty five, इसके द्वारा हमने इसको लॉन्च किया था। तो ये ये नाम याद रखना, लॉन्च व्हीकल का श्री हरिकोटा से हमने सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से चौथा ऐसा देश है और फर्स्ट टाइम में ऐसा करने वाला दुनिया का पहला देश है।
ओके, और कौन कौन यहां पे देखो बेटा, Mars exploration rover Spirit, Mars Express है यूरोपियन स्पेस एजेंसी का, मार्स ओडिसी है मैंने आपको बताया था। उसके बाद डीप स्पेस टू है, मार्स क्लाइमेट ऑर्बिटर है, ग्लोबल सर्वेयर है, मार्स पाथ फाइंडर है, ये देखिए, Mars observer, Viking one and two, ये देखो, Mariner eight and nine, Mariner eight and nine. उसके अलावा परसेवेरेंस रोवर यहीं पे है। उसके बाद ये इनसाइट लैंडर है, ओके। उसके साथ साथ मैविन है, मैविन, मार्स रिकॉनेसेंस ऑर्बिटर है, क्यूरोसिटी है, फोनिक्स है, उसके बाद अपॉर्चुनिटी है। तो ऐसा कुछ भी पूछे ये नाम याद रखना, अपॉर्चुनिटी है ना, मेवन हो गया आपका, और उसके साथ इनसाइट लैंडर हो गया, इनका संबंध किससे है, तो मार्स याद रखना आप। दो और नाम है, Mariner six and seven, Mariner three and four, ये भी किस पे है आपके, मार्स पे। ये सारे नाम याद रख लेना आप। और एक बेटा याद रखना, एक जो बुध मैंने जब आपको पढ़ाया था, बुध के टाइम पे भी मैंने आपको एक नाम बताया था, बुध वाले का नाम शायद आप भूल ना जाए, दिखा देता हूं वापस से। बुध वाले का नाम है मेरिनर, बुध वाला ही है ना ये, हाँ हाँ बुध ही है ये, मेरिनर टेन बुध पे है ये। उधर है ये जो अभी आप देख रहे हो मंगल, ये मेरिनर एट एंड नाइन, उसके साथ उसके साथ मेरिनर सिक्स सेवन थ्री एंड फोर, लेकिन मेरिनर टेन है आपका बुध के लिए। उसके बाद आया क्षुद्र ग्रह की पेटी, है ना, एस्टेरॉइड बेल्ट आ गई, एस्टेरॉइड बेल्ट। तो मंगल और बृहस्पति के बीच में, मतलब ये आपका मंगल है, अभी जो आप देख रहे थे मंगल, ये सन है, दिस इज सन, ओके। सन के सबसे नजदीक है मरकरी, उसके बाद है वीनस, दिस इज अर्थ और दिस इज मार्स, ओके। और मार्स के बाद ये आया आपका जुपिटर, जुपिटर जिसको आप बोलते हो बृहस्पति। तो बीच में आपको एक पट्टी दिख रही है बेटा, ये वाली, ये देखो ये वाली दिख रही है ना ये।
तो मंगल और Brihaspati, this is Mars and this is Jupiter, इनके बीच में ये कुछ आपके खगोलीय पिंड की पूरी एक पेटी है ये, इसको हम बोलते हैं एस्टेरॉइड बेल्ट, क्षुद्र ग्रह की पेटी। क्षुद्र छोटे छोटे ग्रह है। तो अगर UPSC पूछता है तो क्षुद्र ग्रह की पेटी किसके बीच में है? क्षुद्र ग्रह पेटी किसके बीच में है? एक तरफ है मंगल और एक तरफ है बृहस्पति। ये लो, इनके बीच में है ये, ये पेटी इनके बीच में है। तो आप ये देख सकते हैं, ये मंगल है और ये बृहस्पति है और इसके बीच में ये एस्टेरॉइड बेल्ट है। इसी में से एक, एक एस्टेरॉइड है, काफी इसका नाम पॉपुलर है, सीरस। ये देखो, तो ये आपकी पेटी है बेटा, क्षुद्र ग्रह। इसके बारे में जान लेते हैं। तो कहते हैं प्रत्येक क्षुद्र ग्रह की अपनी कक्षा है, छोटे छोटे से ये आकाशीय पिंड है, अपनी कक्षा है। इनके बहुत सारे, कुछ बड़े साइज के हैं, कुछ छोटे साइज के हैं, आकार में भिन्नताएं हैं, कुछ एक कंकड़, कंकड़ से लेके 100 किलोमीटर की लंबाई तक हो सकते हैं। चार जो सबसे बड़े क्षुद्र ग्रह है इस पेटी के अंदर, चार क्षुद्र ग्रह, नाम याद रखना, सीरस, ये मैंने आपको दिखाया था ये वाला, उसके बाद वेस्टा, पलास और हाइजिया, ये चार आपके क्षुद्र ग्रह है। इन चारों के नाम याद रख लेना, ये चारों मैंने विशेष कारण से ही लिखे हैं। UPSC पूछ ले वेस्टा, मिलान कर दे इधर इधर और इधर, और वेस्टा दे दे किसी उसमें, वेस्टा क्या है या सीरस क्या है, पलाश क्या है, हाइजिया क्या है, तो आपको याद रहे चार सबसे बड़े एस्टेरॉइड्स है ये आपके एस्टेरॉइड बेल्ट के अंदर। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं कुछ ऐसे है बेटा ये, यस ऐसे ही है ये। आपने बहुत सारी स्पेस मूवीज देखी होगी, तो इस तरह से अंतरिक्ष में है ये। हाँ, कुछ छोटे से कंकड़ से लेके और सैकड़ों किलोमीटर के साइज के ये हो सकते हैं। आपने बहुत सारी हॉलीवुड मूवी देखी होगी, कोई क्षुद्र ग्रह पृथ्वी की ओर तेजी से आ रहा है, अगर तेरह दिन में आके पृथ्वी से टकरा जाएगा, हॉलीवुड की मूवी की बात कर रहा हूं, हमें क्या करना होगा? कह रहे हम इसको तोड़ना होगा, है ना। कैसे तोड़ेंगे? कह रहे जब आएगा पृथ्वी पर तो हम यहां से मिसाइल दाग देंगे और तोड़ देंगे इसको दूर, है ना, जैसे ही पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में एंटर करेगा। फिर कोई एक मिशन बनाते हैं, बोलते क्या करेंगे?
कह रहे हम ऐसा मिशन लेके चलते, यहाँ से एक शिप में बैठ के इस पे जाएंगे, इस पे ड्रिल करेंगे, है ना, ड्रिल करेंगे, ड्रिल करके इसके अंदर हम कुछ रख देंगे ऐसे ब्लास्ट होने वाला, और इसको स्पेस में ही हम ब्लास्ट कर देंगे। एक ऐसी मूवी है, आप बता सकते हैं मूवी कौन सी है जो मैंने आपको कहानी सुनाई है? ये एक मूवी है हॉलीवुड की, देखी है किसी ने? क्या नाम है उस मूवी का? देखते हैं किस बच्चे को पता है। नहीं, द को the core movie is different. The core में क्या होती है, अर्थ का जो कोर है, है ना, उसमें अर्थ के कोर में जाते हैं बेटा, अर्थ के कोर में जाते हैं वो। दैट इज आल्सो वेरी, मतलब बहुत यूनिक मूवी है द कोर भी। चलो, एवेंजर्स ना, शायद, शायद जहां तक मुझे याद आ रहा है, शायद, शायद मैं भी थोड़ा सा भूल रहा हूं, लेकिन शायद एक मूवी है आर्मागेडोन, ठीक है, आर्मागेडोन होनी चाहिए शायद, उसमें शायद ऐसा कोई कंसेप्ट है, मैं शायद भूल भी रहा हूं। यस, उस मूवी में यही कंसेप्ट दिखाया। उसके बाद आते हैं जुपिटर। तो जुपिटर हमारा, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune, ये हमारे आ, मैंने बताया था आउटर प्लैनेट्स है। जो आज हमने करे हैं वो इनर प्लैनेट्स है। तो अब चलते हैं हम जुपिटर पे। तो जुपिटर को देखते हैं। तो जुपिटर वाला ये हम कल करेंगे बेटा इसको, ठीक है। तो आज यहीं समाप्त करते हैं सेशन को। आंतरिक सुरक्षा पर मेरा प्लस कोर्स है, एक नवंबर से शुरू हो चुका है, आप आके देख लीजिए। इस हफ्ते समाप्त हो जाएगा, 26 और 27 तारीख को दो क्लास है, उसके बाद ये सेशन हमारा समाप्त हो जाएगा, आप कभी भी देख सकते हैं। उसके बाद मेरा एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी पे प्लस कोर्स आ रहा है, रेफरल कोड NAVEEN1 को अप्लाई करके आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। और मैंने अभी बताया लगभग लगभग पैंतालीस हजार रुपये के आसपास का डिस्काउंट दे रहा है अनअकैडमी आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन पर 18 महीने, यानी कि ऑलमोस्ट हाफ फीस हो गई, ऑलमोस्ट हाफ फीस की है। तो लिमिटेड पीरियड के लिए है। ज्योग्राफी ऑप्शनल भी देख सकते हैं, सुबह 9 से 11 चलता है मेरा अनअकैडमी प्लस पर। ट्यूसडे से लेके फ्राइडे के बीच क्लासेस होती है हिंदी मीडियम में। जिस भी बच्चे को पढ़ना है बेझिझक होके ज्योग्राफी ऑप्शनल रखिए। और बहुत बदनाम किया जा चुका है हिंदी माध्यम में इस ऑप्शनल को, लेकिन अभी अपना बदला लेने वाली फॉर्म में आ गया है ये ऑप्शनल। तो आने वाले सालों में आपको बहुत ही अद्भुत और क्रांतिकारी रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं यहाँ से। तो NAVEEN1 रेफरल कोड यूज करके आप मुझसे पढ़ सकते हो। उसके साथ ही साथ ये देखिए, art of answer writing, English compulsory, ये स्पेशल क्लासेज है फ्री। अनअकैडमी प्लस पर आप मेरे कोर्स देख सकते हैं, geography optional, ethics, environment and ecology, internal security. Referral code आपको लगाना होगा NAVEEN1। अगर आप चाहते हो, NAVEEN1 क्यों लगाना है बेटा, उतना सारा डिस्काउंट मिल रहा है, वो जो भी ऑफर आ रहा है 10% है, वो तो मिल ही रहा है। ये मैंने आज आपको बताया था, इस एग्जाम में आपके पास एक कोच होना जरूरी है जिसको पता हो कि कब क्या करना है और कैसे करना है, कैसे कराना है। शॉर्टकट तो कोई नहीं है, लेकिन स्मार्ट वर्क कौन कराए आपसे। अगर आपको चाहते हो कि आपके इस रथ का सारथी मैं बनूं, तो आपके पास एक ही ऑप्शन है कि आप NAVEEN1 रेफरल कोड लगा के मेरे साथ जुड़ जाओ और आप सभी टेंशनों से फिर मुक्त हो जाना। क्या करना है आपको, सिर्फ करना है, कराने वाला काम मेरा है। तो NAVEEN1 रेफरल कोड आप लगा लेना, ओके, एग्जैक्टली सेम लगना चाहिए, ध्यान रखना। नवीन और वन के बीच में कोई स्पेस नहीं है और ऑल कैपिटल वर्ड है, बस ध्यान रखना। आपदा प्रबंधन, निबंध लेखन, नैतिकता की अदालत, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस है, अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करके देख सकते हैं। द लास्ट माइल प्रोग्राम, ये इंटरव्यू प्रोग्राम उन बच्चों के लिए जिन्होंने 2022 का मेंस लिखा है और इंटरव्यू अभी कुछ दिनों में रिजल्ट आने वाला है। इंटरव्यू सबसे लास्ट स्टेप है आपका और क्रूशियल रोल प्ले करता है, तो उसकी पूरी बिल्कुल free of cost guidance programme है। प्री डेफ, डेफ एनालिसिस है, इंटरव्यू प्रिपरेशन है, current affair state wise analysis है, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन है, इंटरेक्शन मिलेगा आपको टॉपर्स के द्वारा, सर्विंग ब्यूरोक्रेट्स के द्वारा, ब्यूरोक्रेट्स, टॉप एडुकेटर्स और प्रोफेसर्स इसमें पैनलिस्ट होंगे। और अनअकैडमी कॉम्पीट में पार्टिसिपेट करके आप एक्साइटिंग गिफ्ट्स जीत सकते हैं, तो इसमें शामिल हो सक होइए। और कल वापस मिलेंगे दोपहर 2 बजे, हमारी क्लास को हम आगे बढ़ाएंगे। रिवीजन करते रहना, नोट्स बनाते रहना, बाकी सब मुझ पे छोड़ देना। Bye bye, take care.